नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज का जो शेयर है वो जेपी पावर। जेपी पावर में मैंने हर टाइम आपको सही समय पे आपको अपडेट दिया है, तो मुझे लगता है अब सही समय इसमें अपडेट देने का, और जो मैंने टारगेट दिया था वो मेरे टारगेट हिट भी हो रहे हैं और इसमें तेज़ी बरकरार रहने वाली है। जिस तरह से मैं आपको थोड़ा और डीपली एनालाइज करके बताऊंगा आज शेयर के बारे में। अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो बेसिकली समझते हैं जेपी पावर में चल क्या रहा है। तो उससे पहले हम रिव्यू लेंगे हमारी पुरानी कॉल्स का। तो मैंने पुरानी कॉल्स में भी आपको रिव्यू दिया था कि ये सात रुपये लेवल जब तोड़ेगा तो इसमें और तेज़ी देखने को मिलेगी। तो वो समझाता हूँ सबसे पहले आपको। तो देखिए जेपी पावर की मैं वेबसाइट पर हूँ, तो देखिए वेबसाइट पे ज़्यादा कुछ तो है नहीं आपको एक्सप्लेन करने को, क्योंकि मैं इसमें मेरी चौथी कॉल है जेपी पावर के अंदर, क्योंकि अपने बहुत सारे सब्सक्राइबर जिनका जेपी पावर में होल्डिंग अच्छी खासी, और मैं नहीं चाहता उनका कोई भी कैपिटल लॉस हो। तो मैं डे अपडेट अब टाइम टाइम पे मैं अपडेट देता हूँ जेपी पावर के ऊपर। जेपी पावर जो शेयर है डेफिनेटली मल्टी बैगर है ये शेयर, बट इसमें पोटेंशियल के साथ आपको पेशेंस के साथ इसमें होल्ड रखना होगा। अगर आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इस वीडियो के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें इसके डीपली एक्सप्लेन करने को मिलेंगी, डीपली समझोगे आप कि शेयर को और कितने समय के लिए होल्ड करना है। तो सबसे पहले जान जान अगर अभी तक आपने अपना वीडियो लाइक नहीं तो पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए। अब चलते हैं सबसे पहले अपने चैनल के ऊपर, पहले प्रीवियसली वीडियो देखते हैं मैंने क्या टारगेट दिया था। ये देखिए अब हम अपने चैनल पर आ गए हैं। तो देखिए अपने चैनल पे मैंने प्रीवियसली एक बार यहाँ दिया था, फोर वीक्स पहले कॉल दिया था, फिर मैंने आपको वन मंथ पहले कॉल दिया था, फिर मैंने वन मंथ पहले कॉल दिया था, उससे पहले सबसे पहले मैंने कॉल दिया था आपको टू मंथ्स पहले। ये देख सकते हैं आप, टू मंथ्स पहले मैंने आपको कॉल दिया था। इसमें मेरे टारगेट देख रहे हैं आप, सात रुपये, दस रुपये, पंद्रह रुपये भी देख सकते हैं आप। तो टू मंथ्स पहले ही मैंने आपको सात रुपये का टारगेट दिया था, जिस जब ये शेयर तीन रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। आज समझते हैं उस टाइम पे भी आपने अगर इस पर अपना वीडियो देख के अगर आपने उस टाइम पे भी होल्डिंग रखा हुआ तो डेफिनेटली इसमें आप, मैंने उस टाइम पे टारगेट दिया था आपको लॉन्ग टर्म के लिए। तो डेफिनेटली इसमें सात रुपये का लेवल हिट हुआ है। तो अब मुझे लगता है इसमें सही समय इसमें और भी होल्डिंग बाय करके आप फ्रेश एंट्री करोगे, वो समझाता हूँ आपको। तो देखिए मैं जेपी पावर के उस पर आ गया हूँ। जेपी पावर उन्नीस सौ चौरानवे से कंपनी है, तो ये छः परसेंट की तेज़ी के साथ ये बंद हुआ है फ्राइडे वाले दिन। जब भी मंडे मार्केट ओपन होगी तो इसमें और तेज़ी देखने को मिलेगी। आज नौ नौ जनवरी है और सुबह के बारह बज के तेरह मिनट और है, आज संडे तो वीकली ऑफ है। तो देखिए ओपन होता आठ रुपये पे, हाई मारा आठ रुपये पचहत्तर पैसे का, लो मारा आठ रुपये का, फिफ्टी टू हाई है आठ रुपये पचहत्तर पैसे का, फिफ्टी टू लो है दो रुपये चालीस पैसे का। ये एवरी ट्रेडिंग सेशन यानी लास्ट वीक से ये हर ट्रेडिंग सेशन जब भी ओपन होता है अपना फिफ्टी टू हाई तोड़ रहा है ये। अब देखते हैं इसके अंदर और क्या है। तो इसने पाँच दिन के अंदर हमारे को तीस परसेंट रिटर्न दे चुका अभी तक, वन मंथ के अंदर अभी तक पैंतालीस परसेंट रिटर्न दे चुका, सिक्स मंथ के अंदर अभी तक चौंतीस परसेंट रिटर्न दे चुका पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर सोलह परसेंट रिटर्न दे, दे चुका अभी तक। मैक्स के अंदर अभी तक ये ऑल टाइम हाइप को नहीं तोड़ पाए हम। तो देखिए इसके अंदर और क्या है, देखिए मैंने nse की साइड पे आ चुका हूँ। तो nse की साइड पे क्या है, जेपी पावर के अंदर फ्राइडे वाले दिन इसके अंदर तीस परसेंट डिलीवरी उठा ली गई है। तीस परसेंट देखिए डिलीवरी क्वांटिटी कितनी हुई है और कितनी उठा ली गई है डिलीवरी के अंदर। देखिए क्वांटिटी में करोड़ में डिलीवरी हो रही है, तिरालीस करोड़ के आसपास डिलीवरी क्वांटिटी हुई थी और डिलीवरी कितनी उठाई, तेरह करोड़ की उठाई गई है। तो ये भी काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है, तेरह करोड़ शेयर्स डिलीवरी में उठाए गए हैं, ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है। अब जो मैं आपको डेटा दिखा रहा हूँ आप उससे शॉक भी हो सकते हैं कि किस तरह से इसके अंदर बल्क डीलिंग हो रही है। ये देखिए मैंने बल्क डीलिंग के पेज पे आ गया हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए दिसंबर बाईस दिसंबर से इसके अंदर मूवमेंट बनना स्टार्ट उसमें बल्क डीलिंग होना स्टार्ट हो गई थी बाईस दिसंबर से। आप देख सकते हैं बाईस दिसंबर से बल्क डीलिंग स्टार्ट हुई थी, जब से कंटिन्यूसली कल तक इसमें यानी सात जनवरी तक Adroit financial service private limited ने इसके अंदर फिर से बल्क डीलिंग करी थी, ठीक है ना। छः करोड़ सत्ताईस लाख इक्कीस हज़ार दो करोड़ शेयर बाय करे तो इतने शेयर शेयर इन्होंने सेल भी करे थे, ये देख सकते हैं आप। तो इनकी बल्क डीलिंग इसमें एड्रॉइड फाइनेंशियल प्राइवेट लिमिटेड इसके अंदर अच्छी खासी बल्क डीलिंग कर रहा है, जिस वजह से शेयर के अंदर हर बार ये अपना 52 हाई तोड़ रहा है। इसी वजह से आप देख सकते हैं लगातार जब से जनवरी स्टार्ट हुआ, जब से देख सकते हैं हम तीन जनवरी, चार जनवरी, पाँच जनवरी, छः जनवरी, सात जनवरी, आप देख सकते हैं एवरी टाइम इसमें कोई ना कोई डोमेस्टिक अपना इन्वेस्टर आता है, डोमेस्टिक फाइनेंशियल सर्विस आती है, तो वो इसमें बाय करके और इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, यानी एक दो रुपये का मार्जिन करता है, एक दो पैसे का मार्जिन रखता है, उसमें सेल करते हैं, तो बल्क डीलिंग कर रहे हैं ये लोग, देख सकते हैं आप। ये मैंने आपको, ये मैंने वन मंथ का चार्ट निकाला, थोड़ा सा मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैंने वन मंथ का पूरा एक्सेल सीट पर डाउनलोड किया, ये देख सकते हैं आप जनवरी के अंदर देखिए किस तरह से इसमें बल्क डीलिंग हो रही है। वॉल्यूम देख सकते हैं आप, ट्रेड ऑफ नंबर देख सकते हैं आप। तो आप देख सकते हैं वॉल्यूम कितना हुआ, फिफ्टी टू हाई इसने अपना तोड़ा है। एवरी टाइम हर बार ये फिफ्टी टू हाई बना रहा है, यानी कि देख सकते हैं आप किस तरह से फिफ्टी टू हाई बनाने में बैठा हुआ अपना। ये देखिए इसका फिफ्टी टू हाई है, नहीं छः रुपये पचासी पैसे के बाद मैंने पहले भी आपको बताया था। ये देखिए किस तरह से इसके अंदर वॉल्यूम वाइज इंक्रीज हो रहा है, यानी वॉल्यूम अच्छा खासा ट्रेड हो रहा है और कितना वॉल्यूम डिलीवरी, ये देखिए वॉल्यूम कितना हो रहा है, डिलीवरी में कितना जा रहा है, ये भी देखने वाली बात है। अब देखिए इसके अंदर थोड़ा सा वीकली भी मैंने निकाला इसका, देखिए सात जनवरी, पाँच जनवरी, तीन लास्ट वीक जो इसमें ट्रेडिंग है उसका देखिए आप, अच्छे खासे ट्रेडिंग और वॉल्यूम के साथ हो रहा है। एवरी टाइम इसमें प्रॉफिट वॉल्यूम हो रहा है और इसमें सारी बल्क डीलिंग ये देख सकते हैं आप। तो बल्क डीलिंग बहुत तेज़ी से इसके अंदर चल रही है, जिस वजह से इसके शेयर के अंदर अप ट्रेंडिंग हो रहा है। उसी बीच में कुछ लोग इसमें होल्डिंग में रख के चल रहे हैं। तो अब चलते हैं इसके अंदर और क्या है, देखिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देता है। तो इसका प्रमोटर की होल्डिंग है बासठ, प्रमोटर की होल्डिंग है छब्बीस point two and D I F I S की होल्डिंग है zero point nine, D I S के अट्ठाईस पॉइंट बहत्तर एंड पब्लिक के पास है चौवालीस पॉइंट सैंतीस। तो देखिए प्रमोटर ने अपना शेयर 87.3% में शेयर अपना कर्जे पे रखा है, प्लेट्स पे दे रखा है। बाकी इसमें एफ I S ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है, ठीक है ना, जीरो पॉइंट नौ से बढ़ के इन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है एफ I S ने। अब चलते जेपी पावर के अंदर थोड़ा सा फाइनेंशियल और दिखा देता हूँ आपको। nse Bse में दोनों मिला, मैंने इसको क्वार्टर टू का रिजल्ट आया तो भी अपडेट दिया था आपको, क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आएगा तो भी आपको अपडेट दूंगा, बट अभी थोड़ा ओपन मोटा मोटा ओवरव्यू है। तो ये मार्केट कैप है इसका पाँच हज़ार सात सौ इक्यानवे करोड़ मार्केट कैप इंक्रीज हुआ है इसका, क्योंकि जिस टाइम मार्केट कैप था उस टाइम में चार कुछ था। ये देखिए स्टॉक पी चल रहा है five point three, stock R O C चल रहा है इसका सेवन पॉइंट एटीन परसेंट और बुक वैल्यू इसकी पंद्रह रुपये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन आ रहा है इस टाइम पे। स्टॉक रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका पॉजिटिव में आ चुका है टू पॉइंट एटी थ्री, ये भी काफ़ी अच्छा हो गया। फेस वैल्यू से दस रुपये की डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया नहीं है। कंपनी के अंदर इंडिकेशन है, कंपनी का स्टॉक ट्रेडिंग करा zero point five six book value के अकॉर्डिंग और कंपनी ने डिलीवरी प्रॉफिट ग्रोथ और C H compounding annual growth rate इसने फाइव फाइव साल का मेंटेन रखा है twenty two point zero three percent. अपने इंडिकेशन इसमें अच्छे खासे इंडिकेशन आ रहे हैं इसके अंदर, तो शेयर के अंदर मूवमेंट बनना स्टार्ट हो रहा है। अब अब तेजी भी देखने को मिली शेयर के अंदर। सबसे पहले हम इसका खोलते हैं मंथली चार्ट। देखिए इसका मंथली चार्ट पे आ चुका हूँ मैं। आपने देखा ना किस तरह से इसमें डल बल्क डीलिंग हो रही है, किस तरह से इसमें छोटे मझेले जो इन्वेस्टर होते हैं वो किस तरह से होल्डिंग कर रहे हैं। ये देख सकते हैं आप, इसका हाई चला है एक सौ तैंतीस, एक सौ चालीस के बाद से करा, करावट होती, गिरावट होती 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 है। ये देखिए दो हज़ार सोलह में, दो हज़ार अठारह में इस लेवल पे था, जिस लेवल पे आज है ना शेयर आठ रुपये के आसपास। जब दो हज़ार किस में था ये, ये दो हज़ार अठारह के आसपास, यानी फोर, फोर इयर्स के हाइस पे शेयर इस टाइम पे चल रहा है। आप ये देखिए ना कि फोर इयर्स के हाइस पे शेयर किस तरह से ट्रेड कर रहा है, ये समझने वाली बात है। यानी फोर इयर्स के लेवल ब्रेकआउट मारा। और देखिए वॉल्यूम वाइज भी देखेंगे मंथली चार्ट पे, अब देखिए इधर वॉल्यूम जीरो है, यहाँ देखिए वॉल्यूम बढ़ रहा है, यहाँ पे वॉल्यूम लेवल बढ़ रहा है यहाँ पे मंथलियों में। आप देख सकते हैं कि लास्ट, यानी कि आप देख सकते हैं दिसंबर दो हज़ार बीस से लगातार इसमें वॉल्यूम इंक्रीज होता जा रहा है, धीरे धीरे इंक्रीज हुआ है वॉल्यूम। ये देख सकते हैं आप दिसंबर में अच्छा खासा वॉल्यूम है, तो अब जनवरी के अंदर तो अभी जनवरी स्टार्ट हुआ है तो, तो वॉल्यूम का बार यहाँ बढ़ रहा है। और यहाँ देखिए जो कैंडल जो बन रही है, यानी लास्ट टू मंथ से इसमें कैंडल जो बन रही है वो भी इंडिकेशन है तेजी के अप ट्रेंडिंग। और देखिए M S C D up trending होगा, आर एस आई इसका आर एस आई हमारा ओवर, ओवर जोन में जा चुका है, यानी कि आर एस आई हमारा सेवेंटी फोर के आसपास जा चुका है ओवरबॉट जोन में। बट अभी कोई गिरावट के इंडिकेशन नहीं, क्योंकि तेजी के इंडिकेशन है। देखिए हर्डल जो बन रहा है, अब मंथली चार्ट पे देखेंगे तो वो हर्डल बना है नौ रुपये नब्बे पैसे पे, नौ रुपये अस्सी पैसे के आसपास एक हर्डल है। अगर जैसे ही हर्डल को तोड़ा तो दस रुपये का लेवल ईजी देखा, दस रुपये के बाद इस एरिया के अंदर शेयर आ जाएगा मंथली चार्ट के अंदर। तो मंथली चार्ट के अंदर क्या इंडिकेशन दिखा रहा है कि यहाँ पे ये इंडिकेशन दिखा रहा है कि इस एरिया के अंदर जैसे शेयर घुसेगा तो वैसे ये शेयर चौबीस रुपये के लेवल को इंडिकेशन दे रहा है। यहाँ से यहाँ से तेजी दिखाएगा चौबीस पच्चीस रुपये तक की। जैसे मैंने ट्राइडेंट के अंदर भी कॉल दिया था लास्ट टाइम, जब ट्राइडेंट का शेयर दस रुपये बारह रुपये चलता था तो मैंने टारगेट दिए थे पचपन तक, तो पचपन तक के हिट करे थे। तो आप देखिए ना यहाँ पे ये हर्डल बन रहा है नौ रुपये का, नौ रुपये के आसपास कोई हर्डल नहीं है यहाँ पे। तो जैसे नौ रुपये दस रुपये का तोड़ा तो ये पच्चीस रुपये के लेवल के आसपास चला जाएगा, पच्चीस रुपये के टेरिटरी के शेयर चला जाएगा। तो यहाँ से जो मेरा दूसरा टारगेट रहेगा दस रुपये का, कोई सात रुपये का टारगेट मैं पहले दे चुका, वो मेरा हिट हुआ है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, इसमें मैं कोई स्टॉप लॉस नहीं दूंगा आपको, ना कोई बता रहा हूँ, मैं विजन बता रहा हूँ कि ये चौबीस रुपये तक के इंडिकेशन यहाँ से दिखा रहा है हमारे को अच्छे खासे, क्योंकि यहाँ पे चौबीस ये करेक्शन ये कैंडल जो है ना पंद्रह रुपये के बाद तेजी से ये बढ़ा चौबीस रुपये तक का, तो उस मंथ इसमें बढ़ावत थी, तो यहाँ पे सपोर्ट अच्छी खासी इसके अंदर। तो आप थोड़ा मंथली वीकली चार्ट पर चलते अपन।
तो देखिए वीकली चार्ट पे देखिए यहाँ पे इंडिकेशन क्या दिखा रहा है, यहाँ पे यहाँ पे देखिए वीक दिस लास्ट वीक इसमें लास्ट तीन वीक से इसके अंदर तेजी दिख रही है और वॉल्यूम के साथ कैंडल में इंडिकेशन दिख रहा है इसके अंदर, आप देख सकते हैं आप। ये देखिए यहाँ पे जो वॉल्यूम बार बन रही है, वॉल्यूम बार देखिए तेजी का इंडिकेशन है और चार्ट के अंदर कोई गिरावट का इंडिकेशन नहीं है। अभी भी बोल रहा हूँ आपको चार्ट के अंदर कोई इंडिकेशन नहीं है। अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री भी कर सकते हो तो इसके अंदर आप साढ़े छः रुपये का स्टॉप लॉस से बाय करके चलिए। जब ये इस कैंडल का हर्डल तोड़ता है यानी कि छः रुपये के नीचे जाता था तो इसमें गिरावट देखने को मिलेगी, बट मुझे नहीं लगता अब इसमें गिरावट होने के इंडिकेशन है, क्योंकि ये हर्डल ये कैंडल जो बनी हुई है बुलिश कैंडल जो इन्वर्टेड हैमर कैंडल जो बन रही है तो इंडिकेशन है तेजी का। तो यहाँ पे वॉल्यूम बार के साथ तेजी चल रही है, तो आपको देखिए R S I M S I दोनों भी वीकली चार्ट पे इंडिकेशन तेजी के दे रहे हैं हमारे को। तो आपको ये नए टेरिटरी में शेयर जा चुका है, अब अब इसमें नई हाइस देखने को मिलेंगे day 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 by day. ये अपने फिफ्टी टू हाई और तोड़ेगा, ये पच्चीस रुपये तक का दमखम रखता है, पच्चीस रुपये के बाद इसमें करेक्टिव होगा, दस रुपये के बाद फिर करेक्शन लेगा, अब पच्चीस रुपये के बाद भी करेक्टिव लेगा ये। तो करेक्शन दो लेवलों पे लेना हमारे को, दस रुपये पे भी लेगा ये और पच्चीस रुपये के आसपास भी करेक्शन लेगा। बाकी शेयर के अंदर मूवमेंट अगर जैसी ये हमारा हमारा फाइनेंशियली वो आएगा, हमारा क्या बजट आएगा, तो बजट के अंदर जो इंडिकेशन दिखेगा पावर सेक्टर के लिए उसमें भी तेजी दिखाएगा ये शेयर। तो तेजी इंडिकेशन बन रहा है, आप देख सकते हैं कि डोमेस्टिक इन्वेस्टर भी इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं और बल्क ट्रेडिंग हो रही है, चार्ट पे इंडिकेशन दिख रहे हैं, फोर इयर्स के हाइस पे जा चुका है शेयर और भी तेजी दिखाएगा शेयर आगे वाले टाइम तम हम पर दिखाएगा आने वाले टाइम पे। अब थोड़ा वीकली चार्ट देखते हैं इसका, मंथली डेली चार्ट देखते हैं। डेली चार्ट पे देखिए किस तरह से इंडिकेशन दिखा रहा है, तेजी की तरफ जा चुका है ये। ये अब तेजी अब रुकने वाली है, यहाँ पे कोई इंडिकेशन नहीं है गिरावट का, कोई गिरावट का इंडिकेशन नहीं दिखा रहा चार्ट पे अंदर। ये देख सकते हैं आप किस तरह से लाख कल के दिन इसमें इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी है, तो ये और तेजी को इंडिकेशन दे रहा है। अगर कल इसके ऊपर क्लोज ओपन होता है, ये साढ़े आठ रुपये के ऊपर ओपन होता है तो इसमें और तेजी देखने को मिलेगी आपको। तो दस रुपये का लेवल जब भी दौड़ेगा तो इसमें पच्चीस रुपये तक के लेवल आपको इजी दिख जाएंगे। आपको फ्रेश बाइंग करनी है तो साढ़े छः रुपये का स्टॉप लॉस आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एरिया के अंदर साढ़े छः रुपये के आसपास ये कवर हुआ है। साढ़े छः बजे साढ़े छः का जब मैंने बताया था सात रुपये का लेवल तोड़ेगा उसमें नई हाइस देखने को मिलेंगे। तो वैसे ही हुआ इस चार्ट के अंदर, चार्ट हमें दिखा रहा है कि मैं चार साल पहले इस लेवल पर था, तो हम उसी को ही प्रोडक्शन मान के उसी को ही उस लेवल को इंडिकेशन रख के उस पर तेज़ी दिखाएंगे। तो आपको क्या करना है, तो आपको बस न्यू फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं साढ़े छः बजे स्टॉप लॉस से। ये पहला टारगेट यहाँ पे दस रुपये का रहा, दस रुपये का जैसे हडल तोड़ेगा तो दूसरा टारगेट हमारा पच्चीस रुपये के बीच में जाएगा शेयर, तो पच्चीस तक लेवल आपको ईजी दिखा देगा। तो कैंडल बार अच्छे खासे दिख रहा है, मगर वॉल्यूम भी अच्छा खासा है। तो जेपी पावर में आपको पेशेंस का होल्ड रखना और बाय करके न्यू फ्रेश एंट्री भी कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.